नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमाई चैनल पर मैं पपाली कुप्ता आज आपके लिए most important questions लेके आराई हूँ जो कि हमारे आने वाले state exams के लिए बहुत जादा important है जो state engineering services exam होने वाले हैं बहुत लाइन अप है हमारे exams जैसे कि UPPSC हो गया SSCJ हो गया और बिहार में भी लेक्शिरर की पोस्ट और एसेशन प्रोफिसर की पोस्ट का exam होने वाला है तो गाईस इसलिए हम यहाँ पे कुछ important question लेके आएं और यह हमारा set one है अगर आपको हमारा यह set और यह video अच्छा लगे तो आप हमें comment करिएगा कि इस type की series आगे भी continue हम करें और आपके लिए द पॉर्शन नमबर वन से अट टाइप ऑफ बॉंड इन दा ब्रिक मेजनरी इन वीच इच कोर्स कंसिस्ट ओफ अल्टरनेट हेडर एंड श्रेचर इस इंग्लिश बॉंड रेकिंग बॉंड लॉंड फ्लेमिश बॉंड तो यह पॉर्शन बहुत ज्यादा एजी सा है यहाँ पर इसका जो राइट अंसर होगा वह हमारा हो जाएगा फ्लेमिश बॉंड ठीक है यहाँ जब भी आप देखी यहाँ पर इच कोर्स लिखा हुआ है इच कोर्स एक कोर्स क्या करता है कंसिस्ट ओफ अल्टरनेट हेडर एंड इस्ट्रेचर ठीक है एक कोर्स में आपका क्या हो एच ही कुर्स में अल्टरनेट हेडर है फहले स्ट्रेचर पिर हैडर फिर remains फिल हेडर फिरत इसस्ट्रेचर फिल इस हेडर तो यह हमारा क्या हो जाएगा इस तरीकिसा होता है यह h header और यह stretcher header stretcher और header तो इसको हम क्या बोलेंगे फ्लैमिश बॉन्ड और अगर यहीं पर आप English bond की बात करें तो English bond में क्या होता है? alternate header header और stretcher होता है यह एक हमारा header header हो गया फिर stretcher हो गया तो इस तरीके से जो बनेगा वो हमारा हो जाएगा English bond तो here right answer will be D. Next question देखते हैं Queens in brick masonry are? यह क्या होता हमारा? brick cut a corner in a triangular fashion यह नहीं होगा यह जो होता है king closer आप लोगों ने देखा होगा तो उसमें क्या करते हैं? जो हमारी brick रहती है इसको हम क्या करते हैं? इस portion से इस तरीके से cut कर देते हैं यह हमारा हो जाता है king closer half brick with length same but with half तो यह भी हमारा नहीं होगा यह हमारा coin closer में हो जाता है quint junction of wall यह भी हमारा new होता है तो queens in brick masonry are क्या होता है? corner junction of wall तो here right answer will be B. जो यह क्या होता है? corner जो portion होता है wall का हमारा जैसे यह हमारी कोई wall है तो इसका जो यह corner portion होता ही इसको बोलते हैं next question देखते हैं if rice if r is the rice and g is going upstairs the empirical formula used to fix rice and going is 2r plus g and it should be between देखें यह question जो है इस तरीके का question आपको value इसमें याद रखनी है तो जो यह 2r plus g empirical formula लिखा हुआ है यह दोनों अगर centimeter में होते हैं यहाँ पर r के हमारा rice है और g के हमारा going upstairs से तो इसका जो sum होता है वो होता हमारा 60 centimeter ठीक है तो जो यहाँ पर right answer हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा 550 mm से लेके 650 mm तो इसके बीच में यह value लाई कर दी say here right answer will be B next question देखते हैं maximum size of course aggregate used as base course in ground floor is तो यहाँ पर देखिए question पढ़ने से आपको पदा चल जाना चाहिए कि इसका answer क्या होगा आप ज्यादा option देखके time risk ना ही करें तो यहाँ direct सिधा question है 12 mm, 40 mm, 40 mm, 50 mm तो right answer है क्या हो जाएगा 40 mm जो maximum size of course aggregate हम लोग लेते हैं किसी भी ground floor के लिए flooring के लिए वहाँ पर हम 40 mm का aggregate यूज करते हैं next question देखते हैं flying shorts are used to strengthen single wall, two adjacent wall, 12 wall, any of the above तो यहाँ देखिए flying shorts लिखा हुआ है जो shorts होते हैं यह temporary structures बनाया जाते हैं किसी भी wall को support करने के लिए या two intermediate two buildings को support करने के लिए तो यहाँ पर पूछा गया flying shorts की बात की गई shorts mainly अभी आगें discuss करते हैं कि कितने types के होते हैं तो यहाँ पर flying shorts की बात की गई यह तो यह क्या करता है किसको strengthen करने के लिए यूज करते हैं two adjacent wall तो right answer will be B next question देखते हैं इसमें mainly क्या रहता है जैसे दो buildings रहती हैं हमारी ठीक है दो structures हैं इसके बीच में जो support के लिए हम जो structure बनाते हैं strut और सब यूज करके तो उसको हम click or support करके पूरा structure लगाते हैं और पूल करने के लिए intermediate structure उसको हम बोलते हैं flying shores next question when large openings are to be made in existing wall the type of temporary work used is देखिया अभी मैंने बताए जो shores होते हैं हमारे वो क्या होता है एक type का temporary structure बनाते हैं किसी भी चीज को support करने के लिए building में ठीक है और वो तीन type के होते हैं पहला हमारा होता रेकिंग जैसे कि यहां पर नाम लिखा हुआ है second हो गया हमारा flying जो कि to adjacent wall के बीच में बनाते हैं building के बीच में बनाते हैं और third हो गया हमारा dead तो यहां पर क्या पूछा गया है large openings are to be made in existing wall कोई भी वाल है उसके बीच में यह opening जैसे हमें बनाना यह कोई वाल है उसके opening अटेब्रेरी opening बनाएंगे इसको हम क्या बोलते हैं dead shore तो है right answer will be D और रेकिंग में क्या होता flying आप लोगों ने देखी रिया अब प्रिवेस question में रेकिंग में क्या करते हैं यह जैसे कोई बॉल है हमारी यह ठीक है foundation है और इसको अगर हम inclined पर support देके बनाते हैं तो यह जो structure बनाते हैं inclined पर support देके उसको सब टेब्रेरी structure इसको हम बोलते हैं रेकिंग शोर्स जो कि 45 से 75 डिग्रे एंगल पर बनाते हैं नेक्स question देखते हैं water requirement per day per bed in a hospital is अब यहां देखिए environment का question आ गया 45 लीटर 135 लीटर 270 लीटर 340 लीटर तो यहां पर water requirement per day per bed की बाग की जारी है in a hospital तो इसकी value as per is code जो है आप लोगों ने पढ़ा होगा उसमें जो इसकी value होती होती 340 लीटर यह आपको value याद रखनी है next question देखते हैं और guys आप comment section में comment करियागा कि 135 लीटर क्या होता है यह क्या यूसे हमारी कौन सी डिमांड होती है और 270 जो होती है यह हमारी कौन सी डिमांड होती है राइट नेक्स्ट पॉस्टन देखते हैं which one of the following is not a type of trap used in plumbing तो देखे टाइप आप लोगों ने पड़ा होगा यहां पर एक option है जेट टाइप तो यह हमारा क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा जेट टाइप यहां पर फूशा गया not ठीक है इनमें से कौन साल नहीं है plumbing में जो यूज़ करते हैं तो जेट टाइप नहीं यूज़ करते हैं next question देखते हैं the cement to dry sand proportion recommended for plastering concrete surface is अब concrete surface के लिए जब भी हम water surface के लिए बात करते हैं तो इसका जो ratio लेते हैं the cement का तो यह होता हमारा one is to six ठीक है cement sand का जो proportion लेते हैं यहां लिखा हुआ cement to dry sand proportion यह one is to six लेते हैं तो है राइट आंसर आपके क्या हो जाएगा B और यहीं अगर हम interior wall यहां पे exterior interior नहीं लिखा हुआ है तो आप प्रास्टिंग लिए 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 तो यह हमारा one is to six हो जाएगा और interior wall के लिए बात करते हैं तो इसका तो आंसर हो जाता है वह one is to four हो जाता है ठीक है next question देखते हैं गेस्ट, cement, mortar, consist of देखें यह भी बहुत easy सा है यह क्या होता है sum of यह होता है cement mixture होता है cement plus lime plus sand तो it is the sum of cement, lime and sand तो यहां पर option देख लेते हैं कि गेस्ट, cement, mortar क्या होता है तो right answer आपके जो है वह हमारा C है cement, lime and sand next question देखते है impact value of stone for road work specified is impact value आप लोगों को पता होना चाहिए लाइब बोर्टरी में हम लोगों इसको perform करते हैं aggregate की impact value निगालते हैं ठीक है तो इससे हमें क्या पता चलता है कि material कितना tough है उसकी toughness property का पता चलता है तो यहां पर option है wearing coat के लिए 30% यह सही है हमारा bituminous macadam के लिए 35% यह भी सही है water bound macadam 40% तो यहां पर जो तीनों options है all options are correct तो है right option will be d all of the above let's move on next question which one of the following does not belong to endogenous tree दो टाइब के tree होते हैं endogenous और exogenous यहां पर पूछा है कि कौन साइस में से है जो does not belong to endogenous tree तो option देख लिए टीग coconut bamboo and cane sugar cane यहां बात की जा रही है तो है right option कि यह हमारा hardwood में आता है है एक तो यह hardwood होता है हमारा softwood होता है तो यह हमारा hardwood होता है और यह exogenous trees में आता है exogenous trees में आता है यह endogenous है वह exogenous में तो यहां पर क्या हो जाएगा right answer टीक और बाकी जो तीनों है यह हमारे endogenous है जो अंदर की तरफ grow करते हैं आप लोगों ने बंबू देखा होगा coconut कट्री भी देखा होगा sugar cane में क्या अंदर की तरफ वो इसकी जो लकड़ी रहती है softwood की category में यह सब आते हैं next question देखते हैं alumina in brick earth gives the bricks shrink color plasticity resistant to shrinkage तो जो alumina का काम होता है वो क्या करता है plasticity provide करता है brick में जिससे वो असानी से mold हो सके तो है राइट answer क्या हो जाएगा हमारा पूछे हैं यह सब्सक्राइब करते हैं वह हम लोग क्या करते हैं वह हम लोग क्या करते हैं फॉर्ट टेबल में पूछे हुए है state level a level के exam में यह सब question आ चुके है next question देखते हैं when fat lime यहाँ पर यह fat lime लिखा हुआ है थोड़ा सा visible नहीं है when fat lime is slaked its volume cracking आपको पता है कि जब चूने को बुझाया जाता है या फिर उसमें पानी एड किया जाता है तो क्या बनता है उसका volume जू होता है increase करता एठ है जब आपने चूने में क्या ड点ा जो fat lime होगा slake किया जाएगा तो उसका volume क्या करता है increase होता है वो increase कितना होता है वो 2 से 3% तक होता है तो यहाँ right option क्या हो जाएगा C increases by 2 2.5 times right answer will be C next question देखते है the process of adding water to quick lime in order to convert it into hydrated lime is known as तो यही adding अब क्या हुआ आपके पास lime है line में आपने क्या किया पानी को add किया water को add किया तो इस process को क्या बोलते हैं slaking ठीके तो इसमें क्या बनता है calcium hydroxide इसको चूने का बुझाना बोलते हैं तो here right option क्या हो जाएगा यहाँ पर D slaking next question rotary kiln used in manufacturing cement rotates at a speed of यहाँ पर rotary kiln की बात की जाएगी कि किस speed पे rotate होती है तो यह आप लोगों को पता होगा जब cement की burning करते हैं तो हम rotary kiln का यूज़ करते हैं और यह बहुत बड़ी kiln होती है जिसमें तीन कप पार्टमेंट होते हैं minor burning होती major burning होती है और इतने high temperature पर हम इसको burn करते हैं और अगर यहां पर रखते हैं जो इसमें ग्रेडियंट पर रखते हैं जो इसमें ग्रेडियंट होता है और अगर यहां पर revolution की बात किया रही कि कितना रोटेट करती है तो जिसमें इसमें revolution होता है revolution होता है हमारा 3 राउंड पर मिनट तो हैर आपको यह यह स्पेसिफिकेशन से इसको देखके आपको यहां पर राइट अंसर पता चल गया होगा कि यहां पर राइट अंसर क्यों हो जाएगा एव ना रपीम से रापीम के बीच में यह वैरी करता है तो राइट अंसर एट नेस्ट कोशन करते हैं कि फाइनेस मॉडूलस इस फाइनेस मॉडूलस का आपको फाम्ला पता होगा तो यह क्या होता है देश्यो ऑफाइनेग्रीगेट फॉड्य यह नहीं होता है देश्यो ऑफाइनेग्रीगेट टोर्ल अग्रीगेट यह भी नहीं होता है में चलिए कोनीकों देखते हैं चलिए नग्सक्कोंड देखते हैं चलिए recoONG को स्षप्षास को होगा हि को दफिया सब्सक्राइब तो पार्ट्स में आपको Cambium रहा है पीद हार्ड और सेब वूट दिया है यह अगर आप टी टी का क्रॉस सेक्शन आपको पता होगा तो आप लोगों ने देखा होगा यहां में क्रॉस सेक्शन ट्रॉड गर देने हैं जिसका इनर पॉर्शन होता है इनर पॉर्शन ऑफ टी इ जो पोर होता है इसको हम क्या बोलते हैं पित यह जो लेयर्स होती है यह हमारी मेडुलरी रेज रहती है madeullary rays और यह annular rings है जिसे प्रिकी aging का पता लगाते हैं यह हमारी क्या है अनुलर rings है जिनसे हम प्री की aging का पता लगाते हैं कि पेर कितना पुटाना है और यहां पर हम बात करने हैं यह हमारा pit हो गया फिर उसके बाद हमारा pit के उपड़ की जो layer होती है just ऑपर की कि स्कों हम क्या बोलते हैं यह हमारा होता है Canım कर यह अपर option में भी है जो क्या अको मेश करना है और half के उपर कि जो लेयर होती है उसको हम बोलते हैं Sabwood अब यह जो हिए hardwood सराउंड रहता है इसको जाय कूलते हैंog और सैग उटके उपर की जो लेयर रहती है इसको क्या बोलते हैं हम यह जो लेयर होगी हमारी यह वाली यह हमारी हो जाएगी कैम्बियम लेयर और यह तो आपको पता है जो छाल होती इसको हम बार्क बोलते हैं इनर बार्क और आउटर बार्क होता है तो इस तरीके से यह ट्री का क्रॉस सेक्शन होता है अब यहाँ पर ओप्शन देख लेते हैं उसका करेक्टर क्या है जो कैम्बियम लेयर अब यहाँ जैसे बताया कि शल्ट के जो नीचे की लेएर और में चले अपर उसके आप बाघ को बहुता होता है नेक्स हमारा पित प्रूंढ पीत उन्ले ψ का चाले करो धऌर वो सकत्री अधिर समक्त होट रूहता है धलाइध आ सिस्टर सिएघर, प्नक्नष पार्र, उगज़ यहां पर देख लेते हैं क्या होगा यह हो जाएगा हमारा सही है हार्ट वूर्ट क्या हो गया फोर्थ अब हमें पता चल गया है यहां यहां बदाया जो नीचे की लेर होती है उसको हम बोलते हैं सेवुड जिसको यंगस लेर भी बोलते हैं तो यह हमारा हो जाएगा वर्ट राइट आंसर है विए तो गाइस यहां जेओ मैंने हम लोगों को ने इतकुछ इंपॉर्टन पॉश्चन्स लेते हैं उनका डिस सब्सक्राइब करिएगा और हमें कोमेंट करके बताइएगा कि अगर हम इस तरह की सीरीज आगे हो और कंटिनु करें थाइंक्यू फो वाचिंग इस वीडियो थाइंक्यू सो मच